जहां बात आती है डेवलपमेंट और लर्निंग की, हम सब अपने बच्चों को बेस्ट देना चाहते हैं। सबको बेस्ट देने के बावजूद ऐसा क्यों होता है कि कोई बहुत अच्छी तरह से सीखता है, बहुत फास्ट सीखता है, कोई धीरे-धीरे सीखता है या कोई बहुत कम सीखता है? यहाँ मैं किसी बच्चे या parents को टारगेट नहीं कर रही हूँ, पर this is the fact. तो आज मैं बताऊंगी ब्रेन बूस्टिंग एक्सरसाइज, स्किल्स या एक्टिविटीज़ के कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट्स जो कि parents को जानने की ज़रूरत है। साथ ही रहेंगे कुछ tips जिससे आप बच्चे की ब्रेन एक्टिविटी को बढ़ा सकते हैं। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा कि ये सारी चीजें अभी तक किसी ने बताई नहीं है। हेलो नमस्ते, मैं डॉक्टर Anamika हुई, audiologist and speech language pathologist हूँ। देखिए, बच्चों को हमेशा एनकरेज कीजिए कुछ नया सीखने के लिए। इसके अलावा बच्चों के डाइट का भी खास ख्याल रखिए, घर का खाना खिलाइए, दूध पिलाइए, बाहर के junks, Maggi, chips, cold drinks एकदम नहीं। आप Brainify health mix खिला सकते हैं जो कि आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन से बना हुआ है, सेवन हर्ब्स के मिश्रण से बना हुआ है और जो ओवरऑल ब्रेन डेवलपमेंट के साथ मेमोरी एंड cognitive function को भी इम्प्रूव करती है। ये टू इयर्स के अबव के बच्चों को दे सकते हैं। मैं यहाँ डिस्क्लेमर देना चाहूंगी कि अगर आप स्पेशल बच्चों को दे रहे हैं ये, तो therapy के साथ दीजिए, therapy बंद नहीं करनी है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप लोग चेकआउट कीजिए। ये लर्निंग यानी कुछ सीखना सबसे बड़ा ब्रेन बूस्टिंग एक्सरसाइज है। चाहे आप नया लैंग्वेज सिखाइए, चाहे सकिंग सिखाइए, चाहे ब्लोइंग सिखाइए, कुछ भी प्रैक्टिस करवाइए, आर्ट एंड क्राफ्ट करवाइए, स्लीपिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन सिखाइए, कुछ भी राइम सिखाइए, ये सारी लर्निंग ब्रेन बूस्टिंग एक्सरसाइज होती है। सिर्फ बच्चा ही नहीं, आप भी लर्निंग में रहिए, आप भी कुछ ना कुछ बुक्स पढ़िए, आप भी कुछ ना कुछ सीखिए, उसे प्रैक्टिस कीजिए ताकि ब्रेन में एक्टिवेशन प्रोसेस चलता रहे। ब्रेन बूस्टिंग एक्सरसाइज का मतलब ये नहीं है कि आप हमेशा कुछ ना कुछ इस तरह से बच्चे को सिखाइए। बहुत सारी वीडियोस मैंने देखी हैं जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है और सचमुच लाभदायक है, लेकिन जो बच्चे ये नहीं कर सकते हैं, जो बच्चों का मोटर डेवलपमेंट इतना नहीं है कि दोनों हाथों को हिलाए या दोनों उंगलियों को ऐसे ऐसे हिलाए, ठीक है, प्रैक्टिस करवा सकते हैं, लेकिन अगर बच्चा नहीं केपेबल है तो तब क्या करेंगे? तब नया कुछ सिखाने की कोशिश कीजिए, एडवांस लेवल पे बच्चे को लेकर जाइए, वो ही होगा बच्चे के लिए ब्रेन बूस्टिंग एक्सरसाइज। अच्छा, parents बोलते हैं कि बच्चा बैठता ही नहीं है तो हम क्या सिखाएं? देखिए, सब कुछ सिखाने के लिए बैठने की जरूरत नहीं होती। हाँ, हम बोलते हैं कि सिटिंग एक्टिविटी करवाइए, सिटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन एज वाइज इंपॉर्टेंट है। अगर eight months to one year के बच्चों में सिटिंग नहीं है जो कि बहुत नॉर्मल है, नॉर्मल डेवलपमेंट है कि बच्चा बैठता ही नहीं है, बच्चा क्रॉलिंग सीख रहा है या बच्चा वॉकिंग सीख रहा है, ठीक है, तो बच्चा बैठेगा नहीं, तो तब क्या बच्चा कुछ सीखेगा नहीं? पर उनको कैसे सिखानी है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बचपन में क्या करते हैं हम बच्चों को ए बी सी डी सिखाते हैं, राइम्स भरपूर सिखाते हैं, मेमोरी डेवलप करते हैं ताकि बच्चा याद करके बोले, ठीक है। That is also a brain boosting exercise. हम क्या कर रहे हैं, ब्रेन को हम हैमरिंग कर रहे हैं थ्रू राइम्स, बार बार रिपीट करवा रहे हैं ताकि ब्रेन में ब्रेन एक्टिवेट हो जाए और पोएम को रिटेंशन करे, मेमोरी रिटेंशन हो। सेम वे हमें उनको स्टोरीज सुनानी है। बच्चे को हर काम में एंगेज करिए और आप बच्चे के डेली रूटीन के माध्यम से भी बच्चे को तरह-तरह की चीजें सिखा सकते हैं। लेकिन बच्चा अगर बड़ा है, सपोज कि टू इयर्स ऑनवर्ड्स है, लेकिन फिर भी attention नहीं देता है, सिटिंग नहीं है, तो लर्निंग एक्टिविटीज के साथ आपको सिटिंग पे भी वर्क करना है। नेक्स्ट है, बच्चों को इनोवेटिव मेमोरी गेम्स में इन्वॉल्व कीजिए as per their age and understanding.
आप ऐसी एक्टिविटीज़ के लिए मेरी ये वाली वीडियो देख सकते हैं। ये सारे गेम्स बहुत ही मज़ेदार हैं क्योंकि बच्चों को वैरायटी मिलती है और इन सब गेम्स के माध्यम से आप घर पे बच्चे को एंगेज भी कर सकते हैं। अभी गर्मियों की छुट्टियां आ रही हैं।
उस समय कैसे बच्चे के साथ टाइम स्पेंड करें बिना स्क्रीन टाइम के। और भी गेम्स के लिए कमेंट कीजिए गेम्स, तो मैं और भी इनोवेटिव गेम्स लाऊंगी। इसके अलावा आप मेज एक्टिविटी में भी बच्चे को इन्वॉल्व कर सकते हैं। मेज एक्टिविटी क्या है, इसके क्या फायदे हैं, आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। आप spot the difference, odd one out ऐसी चीजें भी बच्चे के साथ कर सकते हैं। जैसे दो फ्रूट्स रखे हैं, एक वेजिटेबल्स रख दीजिए बीच में, तो आपको बताना है कि इसमें क्या ऑड है, ठीक है। आप घर पे ही ये चीजें करवा सकते हैं। I hope इस वीडियो से आपको नई जानकारी मिली होगी। अगर ये वीडियो आपको यूजफुल लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपका एक एक्शन किसी बच्चे के डेवलपमेंट में फ़र्क ला सकता है। Thank you for watching.